मैं हर्षिता और आप देख रहे हैं study commerce और इस वीडियो में हम पढ़ेंगे T-bills के बारे में। हमारी वीडियो की PDFs डाउनलोड करने के लिए आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं। इसके लिए आपको पेमेंट करना होगा rupees three sixty five per year का। आप PhonePe, Google pay या किसी भी अदर UPI platform द्वारा दिए गए number seven three one seven two four double zero one seven इस पर पेमेंट करके हमें ज्वाइन कर सकते हैं। बाकी की पेमेंट डिटेल्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है तो आप उसे वहाँ से भी देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। दिसंबर 2019 में एनटीए NET के एग्जाम में टी बिल से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस पूछे गए थे। पहला क्वेश्चन पूछा गया था कि किस टी बिल के अबॉलिशन के बाद 14 डे इंटरमीडिएट टी बिल को इंट्रोड्यूस किया गया था। चार ऑप्शंस आपको दिए हैं, 91 days T bills, 182 days T bills, 273 days T bills और 364 days T bills. दूसरा क्वेश्चन पूछा गया था कि इनमें से कौन सा इनकरेक्ट स्टेटमेंट है, ये हमें बताना है। चार ऑप्शंस आपको यहाँ पर दिए हुए हैं। इन क्वेश्चंस के आंसर मैं आपको वीडियो के अंत में बताऊंगी। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम जान लेते हैं financial market का क्या कॉन्सेप्ट होता है। तो मार्केट क्या है? मार्केट एक ऐसी प्लेस है जहाँ पे गुड्स को खरीदा बेचा जाता है, यानी buying and selling of goods. यहाँ पे वर्ड जुड़ा हुआ है फाइनेंशियल, तो कि मनी से रिलेटेड। तो financial market एक ऐसी जगह है जहाँ पर फाइनेंशियल एसेट्स और सिक्योरिटीज़ को बेचा और खरीदा जाता है, यानी buying and selling of financial assets and securities. Securities आपकी कौन-कौन सी हो सकती हैं? तो शेयर्स सिक्योरिटीज़ है, इसके अलावा और भी अदर जो फाइनेंशियल एसेट्स हैं, बॉन्ड्स हैं, ये सारी चीज़ें financial market में ट्रांजेक्ट की जाती हैं। अब financial market में क्या होता है कि सरप्लस मनी को ट्रांसफ़र किया जाता है जिनके पास डेफिसिट है मनी की। मान लीजिए बैंक है, बैंक के पास जो पैसे हैं, अब बैंक क्या करेगी, वो ये नहीं चाहेगी कि उसके पैसे आइडल पड़े रहें। तो बैंक क्या करती है, उसके पास जो पैसे आते हैं उसको वो इन्वेस्ट करती है। बैंक इस समय क्या है, एक सरप्लस यूनिट है। अब किसी डेफिसिट यूनिट को ये पैसे वो ट्रांसफ़र करेगी जिससे उसकी ज़रूरत हो। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एक सरप्लस यूनिट कौन सा हो सकता है, एक इन्वेस्टर एक सरप्लस यूनिट है और एक बिजनेस यूनिट क्या है, एक डेफिसिट यूनिट है जिसे पैसे की ज़रूरत है। फॉर एग्जाम्पल कोई कंपनी है जिसने शेयर्स को इशू किया, अब ये जो इन्वेस्टर है उसको खरीदता है, यानी कि शेयर्स में पैसा लगाता है और अब ये क्या होगा, उस कंपनी का शेयर होल्डर बन जाता है। अब कैसे किसी इन्वेस्टर को पता चलेगा कि उसको अपने सरप्लस मनी को कहाँ लगाना चाहिए और कैसे एक बिजनेस यूनिट को पता चलेगा कि उसे पैसे कहाँ से और कैसे मिल सकते हैं। तो इन दोनों के बीच का जो लिंक है वो होता है financial market, यानी financial market के थ्रू जो सरप्लस मनी है, यानी जो इन्वेस्टर है वो जो डेफिसिट यूनिट है, कोई भी बिजनेस यूनिट हो सकती है, उसमें पैसे लगा सकता है। अब financial market दो तरीके के होते हैं, पहला है capital market, दूसरा है money market. Capital market long term market होता है और money market शॉर्ट टर्म के लिए होता है। capital market दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, पहला है प्राइमरी मार्केट, दूसरा है सेकेंडरी मार्केट। सबसे पहले हम यहाँ पे जानेंगे money market का क्या कॉन्सेप्ट होता है। तो money market की, जैसे मैंने आपको पहले ही कहा कि शॉर्ट टर्म फंड से रिलेटेड होता है। तो money market ऐसा मार्केट है जहाँ पे शॉर्ट टर्म फंड्स को डील किया जाता है। तो शॉर्ट टर्म फंड्स हैं, यानी ये एक साल या एक साल से कम तक के मैच्योरिटी पीरियड के होते हैं।
जिन एसेट्स को यहाँ डील किया जाता है उन्हें क्लोज सब्सटीट्यूट ऑफ मनी कहा जाता है। क्लोज सब्सटीट्यूट ऑफ मनी क्यों कहा जाता है? क्योंकि एक साल के अंदर अंदर ही ये मैच्योर हो जाते हैं। तो एक साल के अंदर अगर कोई एसेट्स मैच्योर हो जा रहे हैं तो वो क्लोज सब्सटीट्यूट माना जाएगा मनी का। दैट इज़ कि वो काफ़ी लिक्विड है, हाईली लिक्विड है, जिसको मनी में जल्दी कन्वर्ट किया जा सकता है। Money market near money instruments भी कहा जाता है। यहाँ रिस्क काफ़ी लो होता है। रिस्क लो होने का रीज़न क्या है? एक साल या एक साल से कम में ही मैच्योरिटी है तो यहाँ रिस्क लो है। अगर कोई ऐसा लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट आपने शेयर्स में अगर इन्वेस्ट किया है तो यहाँ पे आपको जो रिटर्न होता है वो काफ़ी लंबे समय के बाद मिलता है। पैसे डूबने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। अब यहाँ पे money market क्या है, कम समय के लिए होता है और यहाँ जो रिस्क होता है वो काफ़ी कम होता है। अब जिस भी डेफिसिट यूनिट के पास टेम्परेरी शॉर्टेज कैश की कैश की अगर टेम्परेरी शॉर्टेज है तो उसके लिए money market में पैसे फंड्स को रेज किया जाता है। Money market आरबीआई के डायरेक्ट रेगुलेशंस के अंतर्गत आता है। इंडिया में तीन money market सेंटर्स हैं, मुंबई, दिल्ली, कोलकाता, लेकिन मेन सेंटर जहां पे ट्रांजैक्शंस होते हैं वो है मुंबई। मेजर पार्टिसिपेंट्स कौन-कौन हो सकते हैं, यानी कि कौन ऐसे लोग हैं जो money market में इन्वेस्ट कर सकते हैं। इसमें पहला है RBI, commercial banks, non banking institutions, finance companies, state government कर सकती है, पीएसयूज कर सकते हैं, म्यूचुअल फंड्स और नॉन रेसिडेंट इंडियंस। ये कुछ मेजर पार्टिसिपेंट्स हैं, यानी कि ऐसे लोग जो कि money market में इन्वेस्ट कर सकते हैं। अब हम देख लेते हैं money market का डेवलपमेंट किस तरीके से हुआ, यानी कि शुरुआत इसके डेवलपमेंट की 1985 में हुई थी और उसके बाद से ग्रेजुअली इसमें कितना डेवलपमेंट किस तरीके से आया। तो सबसे पहले 1985 में चक्रवर्ती कमेटी बनाई गई, जो under the chairmanship of Sukhamoy Chakraborty, इनको काम दिया गया इंडिया के मॉनेटरी सिस्टम को रिव्यू करने का। उसके बाद इस कमेटी ने रेकमेंड किया कि एक money market इंस्ट्रूमेंट्स को डेवलप किया जाए। इसके बाद इसके बारे में जानने के लिए एक वागुल कमेटी बनाई गई, एन वागुल के चेयरमैनशिप के अंतर्गत, जो कि एक वर्किंग ग्रुप था, ये आरबीआई के द्वारा बनाई गई, जिसने 1987 में अपनी रिपोर्ट सबमिट की। ये जो भी रिकमेंडेशंस दिए गए थे चक्रवर्ती कमेटी के द्वारा, इसके बारे में जानने के लिए, इसे समझने के लिए इस वर्किंग ग्रुप को बनाया गया। तो इस कमेटी ने blueprint institutions of money market का, यानी कि एक डिज़ाइन बताया, एक प्लान बताया कि किस तरह मार्केट की, ये वागुल कमेटी ने बताया। 1991 अगस्त में नरसिम्हम कमेटी, जो कि एम नरसिम्हम के चेयरमैनशिप में बनाई गई, इसने कुछ हाई लेवल के चेंजेस, कुछ रिकमेंडेशंस दी जो कि money market में किए जाने चाहिए। एम नरसिम्हम थर्टींथ गवर्नर रह चुके हैं आरबीआई के। अब money market दो तरीके का होता है, एक है organized market, दूसरा है unorganized market. Organized market कौन से होते हैं? जो सर्टेन रूल्स एंड रेगुलेशंस के अनुसार कार्य करते हैं। unorganized markets जो होते हैं, कोई पर्टिकुलर रूल्स एंड रेगुलेशंस यहाँ पर नहीं होते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं गांव में ज़मींदार होते हैं, वो लोगों को पैसे प्रोवाइड करते हैं, तो वो एक तरीके का unorganized market है।
अब organized market के अंतर्गत कुछ पर्टिकुलर इंस्ट्रूमेंट्स आते हैं, जिसमें सबसे पहला है आपका ट्रेजरी बिल, दूसरा है call notice money market call, तीसरा है cash management bills, commercial papers, commercial bills, certificate of deposit और collateralised borrowing and lending obligations. इनमें से ये दोनों ट्रेजरी बिल और कॉल money market, ये दोनों इंडियन money market की बहुत इंपॉर्टेंट इंस्ट्रूमेंट्स माने जाते हैं, क्योंकि ये गवर्नमेंट और अदर जो रिलेटेड इंस्टीट्यूशंस हैं उनको मनी प्रोवाइड करते हैं। दूसरा है कमर्शियल पेपर और कमर्शियल बिल्स, ये लिक्विडिटी प्रोवाइड करते हैं जो कमर्शियल सेक्टर्स होते हैं। यहाँ पे जो है कमर्शियल सेक्टर्स इसे इशू करते हैं मेनली, और यहाँ आपका ट्रेजरी बिल और कॉल money market ये सब गवर्नमेंट के अंतर्गत आता है, यानी कि गवर्नमेंट और अदर बैंक्स जो हैं वो इसे इशू करते हैं। इस वीडियो में हम ट्रेजरी बिल के बारे में डिस्कस करेंगे और बाकी जो ये इंस्ट्रूमेंट्स हैं इनके बारे में हम अलग-अलग वीडियोस में डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट है unorganized market, इसमें indigenous bankers, money lenders, nidhis, chit funds, loan companies और फाइनेंस ब्रोकर्स आते हैं। तो ट्रेजरी बिल के बारे में हम इस वीडियो में देखेंगे। तो सबसे पहले treasury bills को पॉपुलरली टी बिल्स के नाम से जाना जाता है, इन्हें zero coupon bonds के नाम से जाना जाता है, यानी कि ये डिस्काउंट पर इशू किए जाते हैं। ये शॉर्ट टर्म इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं। हम बात कर रहे हैं money market की, तो treasury bills भी money market के अंतर्गत आते हैं। जब भी सेंट्रल गवर्नमेंट को शॉर्ट टर्म लिक्विडिटी अगर होती है तो वो treasury bills को इशू करती है, और treasury bills इशू लेकिन किए जाते हैं आरबीआई के द्वारा सेंट्रल गवर्नमेंट के बिहाफ पर। treasury bills को डिस्काउंट पर इशू किया जाता है। अब डिस्काउंट का मतलब क्या है यहाँ पर? जो अमाउंट एक टेंडरर पे करता है और जितना अमाउंट उसको मैच्योरिटी पे मिलता है उसके बीच के डिफरेंस को इंटरेस्ट कहा जाता है, जिसे डिस्काउंट के नाम से जाना जाता है। एग्जाम्पल के तौर पे आप देख सकते हैं कि मान लीजिए कि कोई ट्रेजरी बिल है जिसकी फेस वैल्यू सौ रुपये है और इसको इशू किया गया है 98.26 पे। इसके बीच का जो डिफरेंस है 1.74 रुपीस का, ये क्या है? ये इंटरेस्ट अमाउंट है जिसे हम कह सकते हैं कि डिस्काउंट पर यहाँ पर इसे इशू किया गया। रीपेमेंट लेकिन पार वैल्यू पर treasury bills की होती है, यानी कि अगर किसी को इशू किया जाएगा तो 98.26 पर इशू किया जाएगा, लेकिन जब रीपेमेंट किया जाएगा तो पूरे सौ रुपये की फेस वैल्यू पर treasury bills को रीपेमेंट किया जाता है। अब कुछ फीचर्स देख लेते हैं हम ट्रेजरी बिल के। सबसे पहला है negotiable instruments है ट्रेजरी बिल। negotiable instruments का मतलब क्या है कि एक सर्टेन पीरियड के बाद एक सर्टेन टाइम पर इसका पेमेंट किया जाता है और ये ट्रांसफरेबल होता है, यानी एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति को इसे ट्रांसफ़र किया जा सकता है। दूसरा है हाईली लिक्विड है, शॉर्टर टेन्योर के लिए होता है, यानी एक साल या एक साल से कम के लिए होता है तो हाईली लिक्विड है, काफ़ी जल्दी इसको मनी में कन्वर्ट किया जा सकता है। नेक्स्ट है रिस्क फ्री होता है, चूँकि ये गवर्नमेंट के द्वारा इशू किया जा रहा है, पहली चीज़। दूसरा शॉर्टर पीरियड के लिए होता है, इसलिए यहाँ पे रिस्क काफ़ी कम होता है। प्रेजेंट में चार तरीके के टी बिल्स हैं जिसको इशू किया जाता है। मिनिमम पच्चीस हज़ार रुपये तक का टी बिल्स इशू किया जाता है, मैक्सिमम कुछ भी अमाउंट हो सकता है। इसके अलावा टी बिल्स पे टीडीएस नहीं कटता है।
दो कैटेगरीज हैं टी बिल्स की, ad hoc t-bills और ऑर्डिनरी टी बिल्स। ये जो ad hoc t-bills होते हैं ये जनरल पब्लिक को इशू नहीं किए जाते हैं, बल्कि यहाँ पे गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट या जो भी सेमी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स हैं, फॉरेन बैंक्स हैं, ये यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करती हैं। और यहाँ पर आरबीआई 50 करोड़ तक का बैलेंस हर फ्राइडे के लिए रखना होता है और बाकी दिन के लिए 4 करोड़ तक का बैलेंस यहाँ पर रखा जाता है। नेक्स्ट है ऑर्डिनरी बिल्स। ऑर्डिनरी बिल्स वो बिल्स होते हैं जो कि पब्लिक को इशू किए जाते हैं और गवर्नमेंट की जो भी शॉर्ट टर्म नीड्स होती है मनी की, उसको इसके द्वारा पूरा किया जाता है। नेक्स्ट है आपका टाइप्स ऑफ टी बिल्स की कितने तरीके के टी बिल्स गवर्नमेंट इशू करती है। तो चार तरीके के टी बिल्स इशू किए जाते हैं, 14 days T bills, 91 days T bills, 182 days T bills और 364 days T bills. अब नेक्स्ट है हमारा डेवलपमेंट ऑफ टी बिल्स, यानी कि कब कौन से टी बिल्स को इंट्रोड्यूस किया गया। तो सबसे पहले 91 days T-bills को इशू किया गया था, जो कि वीकली ऑक्शन होते थे बिफोर 1950, और 1950 के मिड में इसको डिसकंटिन्यू कर दिया गया, यानी हटा दिया गया। इसके बाद नेक्स्ट आया 91 days ad hoc t-bills, जिसको मिड 1950s में इशू किया गया, बट अप्रैल 1997 में इसे हटा दिया गया। उसके बाद इशू किया गया 91 days T bills on tap. On tap का मतलब है कि ऐसे बिल्स जो आरबीआई से किसी भी समय खरीदे जा सकते हैं जिसपे 4.66% का इंटरेस्ट होता है। ये मिड 1950s में इनको इशू किया गया और 1997 मार्च तक आते आते ये डिसकंटिन्यू हो गए। इसके बाद इशू किया गया 182 days T bills weekly auction पे नवंबर 1986 में, फिर अप्रैल 1992 में इसे भी डिसकंटिन्यू कर दिया गया। अब इसके बाद आता है 14 days T-bills, ये अप्रैल 1997 में आया, बट मई 2001 में इसे फिर से हटा दिया गया। इसके बाद आया 364 days T-bills, ये अप्रैल 1992 में आया, जो कि अभी तक कंटिन्यूड है। 91 days T-bills को इशू किया गया ऑक्शन पर जनवरी 1993 में। 182 days T-bills को फिर इशू किया गया ऑक्शन पे, यानी कि इसको रीइंट्रोड्यूस किया गया। 182 days T-bills पहले भी आया था बट उसको हटा दिया गया था। इसके बाद इसको रीइंट्रोड्यूस किया गया जून 1999 में और मई 2001 में इसको फिर से हटा दिया गया। उसके बाद फिर से इसको रीइंट्रोड्यूस किया गया अप्रैल 2005 में। तो करेंटली 14 days T bills, 91 days T bills, 182 days T bills और 364 days T bills इनको इशू किया जाता है। नेक्स्ट है हमारा सेल ऑफ टी बिल्स। के दौरान आपने देखा कि ऑक्शन पे टी बिल्स को इशू किया जाता है, तो लोग टेंडर्स भरते हैं और आरबीआई कट ऑफ डिसाइड करती है और उसके अनुसार टी बिल्स को इशू करती है। तो यहाँ जो पार्टिसिपेंट्स हैं हमने पहले ही देखा आरबीआई हो सकता है, अदर फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हो सकती हैं, म्यूचुअल फंड्स हो सकते हैं, ये लोग यहाँ पर इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। अब बिडर्स की हम यहाँ बात कर रहे हैं, ऑक्शन में बिड लगता है तो दो तरीके के बिडर्स होते हैं, एक कॉम्पिटिटिव, एक नॉन कॉम्पिटिटिव।
अब ऑक्शन के दौरान जो कॉम्पिटिटिव बिडर्स होते हैं वो बिड लगाते हैं, यानी कि बोली लगाते हैं कि कितने पर ट्रेजरी बिल उनको चाहिए, जितनी ज़्यादा बोली हो सकती है लोग लगाते हैं। अब यहाँ पर आरबीआई कट ऑफ डिसाइड करती है और उसके बाद जितने एक पर्टिकुलर रेट पर तय करती है कि कितने पर टी बिल्स को दिया जाएगा। दूसरे होते हैं non competitive bidders. Non competitive bidders में आप जनरली ले सकते हैं स्टेट गवर्नमेंट। अब नॉन कॉम्पिटिटिव बिडर्स वो बिडर्स होते हैं जो बिडिंग करने में एक्सपर्टीज इनकी नहीं होती है, ऐसे लोगों को हम नॉन कॉम्पिटिटिव बिडर्स कह सकते हैं। तो जो आरबीआई होती है वो नॉन कॉम्पिटिटिव बिडर्स को भी टी बिल्स इशू करती है। यहाँ पे क्या होता है, कॉम्पिटिटिव बिडर्स जब बिड लगा लेते हैं वहाँ पर इशू हो जाता है, उसके बाद नॉन कॉम्पिटिटिव बिडर्स को उन्हीं रेट्स के अनुसार टी बिल्स को इशू किया जाता है। वेटेड एवरेज प्राइस के आधार पर टी बिल्स को इशू किया जाता है नॉन कॉम्पिटिटिव बिडर्स को। नॉन कॉम्पिटिटिव बिडिंग में आरबीआई भी बिड लगा सकती है ताकि जो बिल्स अंडर सब्सक्राइब्ड रह चुके हैं उनको वो खरीद सकें। तो ये दो तरीके के बिडर्स होते हैं। नेक्स्ट है आपका टाइप्स ऑफ ऑक्शन। ऑक्शन जो किया जाता है इसमें भी दो तरीके के ऑक्शंस होते हैं, मल्टी प्राइस और यूनिफॉर्म प्राइस। अब multiprice auction क्या होता है? multiprice auction को विनर्स कर्स भी कहा जाता है। अब यहाँ multiprice auction में क्या होता है? multiprice auction में क्या है, मान लीजिए कि सौ रुपये की फेस वैल्यू का ट्रेजरी बिल आरबीआई ने इशू किया। अब यहाँ पे सब लोग बिड लगाते हैं, जो एक कट ऑफ रेट सेट किया जाता है आरबीआई के द्वारा, इसके ऊपर की जितने भी बिडर्स होते हैं उनको टी बिल्स इशू कर दिया जाता है। लेकिन मल्टी प्राइस में क्या होता है कि जितनी की बोली, जितने लोगों ने जितने रुपए की बोली लगाई है, यानी कि जितने रुपए की बिडिंग की है उनको उतना ही पेमेंट करना पड़ता है। ऑफ रेट मान लीजिए कि 98 रुपीस पे गई है, के ऊपर की बिडर्स होंगे उनको पेमेंट देना होगा, लेकिन वो 98 रुपीस पर उनको इशू नहीं किया जाएगा, बल्कि जितने की बिड उन्होंने लगाई है उतना पेमेंट उनको देना पड़ेगा। जितने बिडर्स होंगे, जितने अलग-अलग बिडर्स होंगे, उन्होंने जितने जितने प्राइस पर बिड लगाई होगी उनको उतने प्राइस का पेमेंट करना होगा। तो यहाँ अलग-अलग लोग अलग-अलग प्राइस का पेमेंट करते हैं। अब यहाँ पर बिडर्स को काफ़ी लॉस होता है, इसको देखते हुए आरबीआई ने इशू किया नेक्स्ट यूनिफॉर्म प्राइस पर। तो यूनिफॉर्म प्राइस, जैसा कि नाम ही सजेस्ट कर रहा है, यूनिफॉर्म यानी कि आरबीआई के द्वारा जो एक प्राइस सेट किया जाएगा सारे लोगों को उसी पर टी बिल्स को इशू किया जाएगा। यहाँ किसी को ज़्यादा प्राइस का पेमेंट नहीं करना होगा, एक पर्टिकुलर अमाउंट सेट कर दिया जाएगा आरबीआई के द्वारा और सभी को उसी प्राइस का पेमेंट करना होगा। चार तरीके की टी बिल्स हैं, जिसमें सबसे पहला है 91 days T-bills. तो ऑक्शन 91 days T-bills को इशू किया गया था यह 1992 और 93 में। ये आरबीआई के द्वारा हर शुक्रवार को ऑक्शन किया जाता है और इसकी पेमेंट्स दी जाती है सैटरडे के दिन। देखिए, पहले जो टी बिल्स होते थे उनके कुछ फिक्स परसेंटेज होते थे जिन पर इनको इशू किया जाता था, लेकिन अब अलग-अलग डेज पे अकॉर्डिंगली ऑक्शन जब किया जाता है तो अकॉर्डिंगली जो रेट होता है वो उस दिन आपको देखने को मिलता है।
नेक्स्ट है 182 days T bills, इसको इंट्रोड्यूस किया गया था 1986 में नवंबर में। ये अल्टरनेट वेडनेसडे को, हर अल्टरनेट वेडनेसडे को इसको ऑक्शन किया जाता है। इसका मेन ऑब्जेक्टिव होता है शॉर्ट टर्म money market को हेल्प प्रोवाइड करना, यानी कि शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट की, शॉर्ट टर्म मनी की जिन्हें ज़रूरत है उनको हेल्प प्रोवाइड करना। इसका एक्टिव सेकेंडरी मार्केट है, यानी कि इन टी बिल्स को एक बार अगर इशू किया जा चुका है प्राइमरी मार्केट में तो दोबारा इनको सेकेंडरी मार्केट में सेल किया जा सकता है। ये मई 2001 में डिसकंटिन्यू किया गया था और अप्रैल 2005 में फिर से कंटिन्यू किया गया, वापस से री इंट्रोड्यूस किया गया था। 500 करोड़ रुपए का नोटिफाइड अमाउंट था। अब ये अमाउंट जो होता है नोटिफाइड, ये चेंज होता रहता है। इसका पेमेंट मिलता है थर्सडे को। नेक्स्ट है 364 days T-bills, इसको इंट्रोड्यूस किया गया था अप्रैल 1992 में। ये multiprice auction के द्वारा सेल किया जाता है। इसको भी एवरी अल्टरनेट वेडनेसडे, हर अल्टरनेट वेडनेसडे को इसको ऑक्शन किया जाता है और इसका भी पेमेंट थर्सडे को मिलता है। नेक्स्ट है आपका 14 days T bills. 14 days T bills की बात यहाँ पर ये मेनली है कि ये स्टेट गवर्नमेंट्स, नॉन गवर्नमेंट और प्रोविडेंट फंड्स, सिर्फ इन्हें ही सेल किया जाता है। ये इंट्रोड्यूस किया गया था 1997 में अप्रैल में और मिनिमम अमाउंट इसका 1 लाख रुपए तक का होता है और ये हर फ्राइडे को ऑक्शन किया जाता है और पेमेंट इसका होता है हर सैटरडे को। कंक्लूजन के तौर पे आप यहाँ देख सकते हैं 14 days T bills और 91 days T bills को फ्राइडे को ऑक्शन किया जाता है और इसका पेमेंट डेट होता है सैटरडे को। 182 days T bills और 364 days T bills को हर अल्टरनेट वीक में वेंसडे को ऑक्शन किया जाता है और इसका पेमेंट किया जाता है आने वाले थर्सडे को। तो ये आप कंक्लूजन के तौर पर यहाँ देख सकते हैं। अब आते हैं हम क्वेश्चन पे। स्टार्टिंग में हमने कुछ क्वेश्चंस देखे थे। पहला क्वेश्चन है कि 14 डेज इंटरमीडिएट T-bills को 96-97 में इशू किया गया था किस टी बिल के अबॉलिशन के बाद? तो यहाँ आपका आंसर होगा 182 days T bills. 182 days T bills को हटा करके जब ये हटा तब 96-97 में 14 days T-bills को इंट्रोड्यूस किया गया था। ये हमने development of T-bills के अंतर्गत देखा। नेक्स्ट है आपका choose incorrect statement from the following. तो 28 T-bills को इंट्रोड्यूस किया गया था 1998 में, 364 days T bills introduce हुआ था 1992 में, 182 days T bills issue हुआ था 1986 में, लेकिन 273 days T bills इस तरीके का बिल इशू नहीं किया जाता है गवर्नमेंट के द्वारा। जो 28 days T bills है ये 14 days T bills के साथ ही इंट्रोड्यूस किया गया था, जो कि स्टेट गवर्नमेंट या नॉन गवर्नमेंट्स को दिया जाता है। तो यहाँ हमारा आंसर इनकरेक्ट जो है यहाँ पर वो है 273 days T bills. तो आज की इस वीडियो में हमने treasury bills के बारे में देखा, अदर जो इंस्ट्रूमेंट्स हैं इनके बारे में भी अलग-अलग वीडियोस में हम डिस्कस करेंगे। Thank you.